Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ custom roles, यानी कि रोल बेस्ड एक्सेस कंट्रोल का जो आपके बिल्ट इन रोल्स थे उसके वैसे ही आप custom roles भी बना सकते हो। तो दोस्तों ये video स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले मैं आपको एक बात बता देता हूँ, आप इनफैक्ट बात नहीं, आप लोगों का मैं thanks कहना चाहता हूँ कि जो आप लोग मेरे वीडियोज़ को पसंद करते हो, लाइक करते हो और शेयर करते हो और सब्सक्राइब करते हो। और क्योंकि आप लोग कमेंट्स में जो काफ़ी सारे सब्सक्राइब या नॉन सब्सक्राइब यूज़र्स हैं वो कमेंट्स डालते हैं कि आप बहुत अच्छे video बनाते हो, आप बहुत अच्छा एक्सप्लेन करते हो और अच्छे से आप लोगों को समझ में आता है। तो दोस्तों thank you very much appreciation करने के लिए। और मेरी कोशिश यही रहेगी कि जो भी मुझे आता है, जो भी मैं सीख सकता हूँ, आपको एक अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज में आप लोगों को समझा सकूँ बहुत, ताकि आप लोगों को समझने में बहुत ही ईजी रहे कि मैं क्या कहना चाहता हूँ, Azure I mean Azure है क्या, कौन सा रिसोर्स किस काम आता है, कैसे यूज़ कर सकते हो। बाकी दोस्तों डीप डाइव अगर आपको सीखना है तो आप खुद से एक्सप्लोर कर सकते हो, बट बेसिक कंसेप्ट मैं आपका क्लियर कर दूंगा। ओके, तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं custom role के बारे में। तो दोस्तों जैसे कि आपने लास्ट के video में देखा होगा कि जो बिल्ट इन रोल्स थे, माइक्रोसॉफ्ट ने कुछ बिल्ट इन रोल्स बना रखे हैं जो आप मतलब बिल्ट इन का मतलब वो स्टैंडर्ड रोल्स हैं, आप उनको यूज़ कर सकते हो। तो सिमिलरली माइक्रोसॉफ्ट कहता है कि भाई अगर आपकी ऑर्गेनाइजेशन की नीड के हिसाब से जो बिल्ट इन रोल्स हैं वो फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं आपके रिक्वायरमेंट को, आपकी ऑर्गेनाइजेशन के रिक्वायरमेंट को, तो आप custom role भी बना सकते हो। यानी कि दो चीज़ों को मिला के एक रोल बनाना, यानी कि दो परमिशंस को मिला के एक रोल बनाना। अगर मैं इसका एग्जाम्पल दूँ बिल्ट इन रोल और custom role का, तो जैसे कि आप डेस्कटॉप लेते हो, राइट, तो डेस्कटॉप आप या तो बिल्ट इन डेस्कटॉप लो, एक ब्रांडेड एच पी, लेनोवो का या डेल का कोई भी जो बिल्ट इन रहता है, जिसका लेकिन कॉन्फ़िगरेशंस का कुछ लिमिट रहता है, राइट। लेकिन अगर आपको चाहिए कि भाई आप एक ग्राफिक डिज़ाइनर हो और आप ग्राफिक्स में ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हो, तो बिल्ट इन में ये तो हो सकता है कि आपको बहुत महंगा मिले, या फिर जो आपको चाहिए जिस तरह का डेस्कटॉप वैसा आपको नहीं मिल पा रहा होगा वैसी कॉन्फ़िगरेशन का, तो आप क्या करते हो, मार्केट से अलग-अलग पार्ट्स खरीदते हो और उसको एक असेंबल करके एक असेंबल्ड डेस्कटॉप कंप्यूटर बनाते हो, राइट। तो उसे कहते हैं कस्टम। सिमिलरली कपड़े खरीदने जाते हो आप, ओके, तो कपड़े खरीदने के बाद आप क्या करते हो, या तो आप रेडीमेड शर्ट लेते हो, रेडीमेड ट्राउज़र लेते हो, या तो आप क्या करते हो कपड़ा लेते हो और उसको टेलर के पास जाके अपने फिट और अपनी फिटिंग के हिसाब से आप शर्ट बनाते हो, तो उसे कहते हैं कस्टम। और रेडीमेड क्या हो गया आपका, बिल्ट इन हो गया। सिमिलरली Azure में भी बिल्ट इन रोल्स हैं और custom roles हैं। custom role मतलब आप अपने रिक्वायरमेंट, ऑर्गेनाइजेशन के रिक्वायरमेंट के हिसाब से रोल्स बना सकते हो। तो चलिए मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। और हाँ, दूसरी चीज़ कि इसका प्री रिक्विजिट क्या है कि आपके पास या तो ओनर एक्सेस होना चाहिए, या तो यूज़र एक्सेस एडमिनिस्ट्रेटर रोल होना चाहिए, या फिर कोई हायर लेवल का आपके पास परमिशन होना चाहिए। तीसरा पॉइंट क्या है कि जैसे कि मैंने लास्ट video में बताया था कि कस्ट जो रोल्स होते हैं, रोल बेस्ड एक्सेस कंट्रोल, ये आप इसको कहते हैं कि जेसन बेस्ड डॉक्यूमेंट एक तरह से, यानी कि जो इनका बैकएंड आर्किटेक्चर रहता है वो जेसन फॉर्मेट में रहता है। तो अब सबसे पहली बात तो azure में कोई भी रिसोर्स अभी तक जो है मैंने आपको हमेशा GUI या पोर्टल के ऊपर ही बताया है, बट आप azure CLI भी यूज़ कर सकते हो या azure शेल भी यूज़ कर सकते हो या फिर पावर शेल भी आप यूज़ कर सकते हो कोई भी रिसोर्स या सर्विस बनाने के लिए। तो मैं आपको आने वाले वीडियोज़ में फ्यूचर में कुछ एग्जाम्पल्स ऐसे दिखाऊंगा जो पावर शेल से भी हम बना सकते हैं। ओके, इस video में भी मैं आपको डेमो दिखाने वाला हूँ उसका, बट ये ध्यान रखिए कि azure में आपको एक तरह से पावर शेल सीखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपको ऑटोमेशन के काम से आता है, आपका ईजी, आप कोई भी टास्क है आप इजीली कर सकते हो, तो azure में पावर शेल भी एक तरह से रिक्वायरमेंट है। ओके, तो azure में कोई भी रिसोर्स हो आप उसको पावर शेल या azure शेल से भी बना सकते हो। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले पोर्टल में। तो लेट्स से मैं चलो सब्सक्रिप्शन में जाता हूँ और सब्सक्रिप्शन पे सेलेक्ट करता हूँ और एक्सेस कंट्रोल पे जाता हूँ और यहाँ पर आप देखेंगे रोल्स। ओके, तो मैं रोल्स पे जाता हूँ और यहाँ पर आप देखेंगे कि बिल्ट इन रोल्स हैं यहाँ पर। ओके, तो इसको एक बार लोड होने देते हैं। ओके, ये लोड हो गया है। तो ये देखो, ये टाइप में आप देख रहे होंगे ये बिल्ट इन रोल्स हैं, यानी कि प्री डिफाइंड रोल्स हैं। ये, ये स्टैंडर्ड माइक्रोसॉफ्ट azure ने दे रखे हैं, इतने टाइप के रोल्स बना सकते हैं। लेकिन अगर आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर जो मैं थोड़ा एक्सपेंड कर देता हूँ इसको। ओके, तो अभी आप देख रहे होंगे जैसे अलग-अलग सर्विस, कुछ सर्विसेज की इन लोगों ने रोल बना रखे हैं, जैसे कि azure आर्क कुबरनेट्स का बना रखा है, या फिर इवेंट हब का बना रखा है, सर्विस बस का बना रखा है, बैकअप का बना रखा है, CDN का बना रखा है, स्टोरेज का बना रखा है, माई ये इंडिविजुअल सर्विस के हैं। लेकिन इसमें कोई भी बिल्ट इन रोल में ऐसा कोई भी रोल नहीं है जहाँ पर दो सर्विसेज यानी कि दो रिसोर्सेज का एक रोल हो। यानी कि मान लो मुझे एक रोल ऐसा बनाना है कि जिसमें वर्चुअल मशीन रीड कर सके और स्टोरेज अकाउंट रीड कर सके। अगर मुझे ये दो परमिशन देना है तो मुझे दो अलग-अलग परमिशन के ऊपर उस यूज़र को परमिशन देना पड़ेगा। लेकिन मैं कोई एक रोल ऐसा चाहता हूँ कि जिसके ऊपर दोनों काम कर सके एक रोल के अंदर। ओके, तो चलिए चलते हैं। तो मैंने आ, सबसे पहले तो देखो दोस्तों, आप पोर्टल से भी बना सकते हो। यहाँ से आपको क्या करना है, एक्सेस कंट्रोल में जाके ऐड पे क्लिक करना है, ऐड custom role पे जाएंगे आप। ओके, और custom role पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर रोल नेम दे दो, Description दे दो कि वो रोल क्या काम करेगा। यहाँ पर तीन ऑप्शन आते हैं कि आपको कोई एग्जिस्टिंग रोल का आपको क्लोन करना है, या फिर स्क्रैच से यानी कि नया आपको custom role बनाना है, या फिर स्टार्ट फ्रॉम द जेसन, या तो आपके पास कोई जेसन स्क्रिप्ट है, फॉर्मेट है जहाँ से आप रोल बना सक बनाना चाहते हो। तो ये तीन ऑप्शन है। अगर आपको यहाँ से बनाना है तो चलो स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच करते हैं। नेक्स्ट करूँगा, यहाँ पर आप परमिशन दीजिए, ऐड परमिशन पे मतलब कौन कौन सी परमिशन, तो लेट से यहाँ पर मैं कंप्यूट का देता हूँ, कंप्यूट मतलब अपने वर्चुअल मशीन का। ओके, तो मैं कंप्यूट टाइप करूँगा और माइक्रोसॉफ्ट कंप्यूट सेलेक्ट करूँगा और इसको मैंने क्लिक किया है, ठीक है। अब यहाँ पर परमिशन कि आप कंप्यूट में क्या परमिशन देना चाहते हो, कौन सा रोल बनाना चाहते हो। तो लेट से मैं माइक्रोसॉफ्ट कंप्यूट के अंदर जाता हूँ वर्चुअल मशीन्स में, तो मैं नीचे आऊँगा, नीचे आऊँगा, स्क्रॉल करता हूँ, कहीं पर वर्चुअल मशीन दिखेगा मुझे यहाँ पर। तो आजा आजा आजा, वर्चुअल मशीन्स, ये रहा, ये मेरा वर्चुअल मशीन्स आ गया। ओके, अब यहाँ पर मुझे कौन सा परमिशन देना है, लेट से मैं चाहता हूँ कि स्टार्ट वर्चुअल मशीन करे और कुछ ना करे, ऐड करता हूँ। ओके, उसके बाद एक और परमिशन मैं ऐड कर लेता हूँ किसी दूसरे सर्विस की, तो लेट से मैं स्टोरेज कर लेता हूँ। ओके, तो स्टोरेज मैं यहाँ पर सर्च टाइप करूँगा और उसके बाद स्टोरेज स्टोरेज स्टोरेज, ये रहा माइक्रोसॉफ्ट स्टोरेज, ये सेलेक्ट करूँगा मैं। और उसी तरह से स्टोरेज का कोई एक परमिशन मैं चूज़ कर लूँगा। लेट से स्टोरेज accounts, कहीं पर तो देखा था मैंने स्टोरेज accounts, ये रहा माइक्रोसॉफ्ट स्टोरेज और स्टोरेज accounts, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ कि वो बंदा आ, क्या करे, डिलीट कर सके स्टोरेज अकाउंट, तो मैं इसको ऐड करता हूँ। तो अब ये customrole क्या कर रहा है, अभी तक आप इस तरह का कोई भी बिल्ट इन रोल नहीं देखोगे जहाँ पर दो रिसोर्सेज का एक रोल बन, एक रोल हो। तो customrole में क्या कर सकते हो आप, दो मल्टीपल रिसोर्सेज का जो परमिशन है आप वो कर सकते हो कि एक्शन क्या करे। जैसे वर्चुअल मशीन में यहाँ पर सिर्फ वर्चुअल सब्सक्रिप्शन लेवल पे जो भी वर्चुअल मशीन है उसको स्टार्ट कर सकता है, बाकी और कुछ नहीं कर सकता है। उसी तरह सब्सक्रिप्शन लेवल पे स्टोरेज अकाउंट है वो डिलीट कर सकता है, लेकिन क्रिएट नहीं कर सकता है, मॉडिफाई नहीं कर सकता है। ओके, ये यहाँ पर परमिशन टाइप आप देख सकते हैं। फिर आप नेक्स्ट करेंगे, यहाँ पर आता है AssignableScope, मतलब स्कोप क्या होना चाहिए। सब जैसे कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया कि स्कोप आपके माइक्रोसॉफ्ट सॉरी मैनेजमेंट ग्रुप हो गया, सब्सक्रिप्शन लेवल पे हो सकता है, रिसोर्स लेवल पे हो सकता है, या फिर रिसोर्स ग्रुप लेवल पे। ये चार चीज़ें आपके चार स्कोप हो गए। तो ये आपका सब्सक्रिप्शन है डिफ़ॉल्ट, आप चाहिए तो आप पर्टिकुलर रिसोर्स ग्रुप लेवल पे भी कर सकते हो। लेट से मैं ये एक पर्टिकुलर रिसोर्स ग्रुप चूज़ कर लेता हूँ, ऐसा भी कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट करोगे, ये आपका जेसन का आएगा, तो ये इसलिए दिया गया है जैसे कि मैंने बोला रोल बेस एक्सेस कंट्रोल आपका जेसन डॉक्यूमेंट भी कहलाता है। आप यहाँ से इस स्क्रिप्ट को, इस फॉर्मेट को डाउनलोड कर सकते हो और आने और आगे जाके कोई और आपको customrole बनाना हो तो आप यहाँ पर मॉडिफिकेशन करके उसको बना सकते हो। ओके, फिर नेक्स्ट करोगे और यहाँ पर नेक्स्ट करके ये वैलिडेशन फेल इसलिए आ रहा है क्योंकि मैंने कुछ भरा नहीं है, और जैसे ही वैलिडेट होगा आप क्रिएट कर सकते हो तो आपका रोल दिख जाएगा। तो दोस्तों चलो ये एक्टिविटी जो है मैं powershell से करने वाला हूँ। ओके, तो अभी मेरे पास कोई customrole नहीं है और मैं अब क्या करने वाला हूँ, powershell में मैंने एक जेसन फॉर्मेट में आ, ये जेसन फॉर्मेट में कुछ डिफाइन किया हुआ है। डिफाइन क्या किया है कि जेसन फॉर्मेट में मैंने नेम दिया हुआ है, मेरे कस्टम स्क्रिप्ट का नाम क्या होगा, demo, demo customrole, ID क्या है, नल है, IsCustom true, ट्रू इसलिए क्योंकि मैं customrole बना रहा हूँ। Description मैंने दिया है कि allows read access to virtual machines and storage account, मतलब ये जो एक्सेस रहेगा ये वर्चुअल मशीन रीड कर सकता है और स्टोरेज अकाउंट रीड कर सकता है। एक्शन किसके ऊपर करना चाहिए, ये करना चाहिए माइक्रोसॉफ्ट डॉट कंप्यूट स्टार मतलब वाइल्ड कार्ड लगा रखा है तो वर्चुअल मशीन आ गया। उसी तरह माइक्रोसॉफ्ट स्टोरेज स्टार मतलब वाइल्ड कार्ड लगा रखा है और रीड मतलब परमिशन, तो माइक्रोसॉफ्ट डॉट स्टोरेज के अंदर जो भी स्टोरेज रहेगा वो सबको परमिशन मिल जाएगा। ओके, कौन सा, रीड का। उसी तरह नो एक्शन डिफ़ॉल्ट रहेगा ही। असाइनेबल स्कोप, अब यहाँ पर स्कोप डिफाइन करना है, या तो आप सब्सक्रिप्शन करो या रिसोर्स करो या रिसोर्स ग्रुप करो या मैनेजमेंट ग्रुप। ओके, तो यहाँ पर मैंने सब्सक्रिप्शन चूज़ किया हुआ है, तो यहाँ पर आपको सब्सक्रिप्शन आईडी डालनी पड़ेगी। तो मैं एक बार वेरीफाई कर लेता हूँ। तो सब्सक्रिप्शन पे जाता हूँ और ये मेरी सब्सक्रिप्शन आईडी है, तो ये परफेक्ट है, वही सब्सक्रिप्शन आईडी है। अब आपको क्या करना है कि ये कॉपी करना है और मैं इसको notepad में पेस्ट कर देता हूँ। ओके, और मैं इसको सेव कर देता हूँ किसमें, डॉट जेसन फाइल में। तो डेस्कटॉप में जाता हूँ, मैं डालता हूँ custom role, custom role one dot JSON. Okay, तो ये मेरा फाइल का नाम हो गया, डॉट जेसन फॉर्मेट में आपको डालना है। सेव कर दिया मैंने डेस्कटॉप में, बंद कर देता हूँ। अब इसके बाद क्या करना है, मुझे पावर शेल ओपन करना है। तो मैं अपना पावर शेल ओपन करता हूँ यहाँ से, पावर शेल, और मैं अपने पोर्टल को कनेक्ट करता हूँ यूजिंग अ पावर शेल। ओके, तो इसको चलो कनेक्ट करते हैं, थोड़ा टाइम ले रहा है ये। ओके, तो मैं यहाँ कमांड टाइप करूँगा कनेक्ट हाइफन एजी अकाउंट और टैब प्रेस करूँगा तो ऑटोमेटिकली वो पूरा का पूरा कमांड आ जाएगा। उसके बाद एंटर हिट करूँगा और एंटर, एंटर हिट करने के बाद मुझे जो है यहाँ पर एक लॉगिन आईडी पासवर्ड के लिए मुझे एक विंडो आएगा, उसमें मुझे अपना पोर्टल का आईडी और पासवर्ड डालना पड़ेगा। ओके, तो ये थोड़ा टाइम ले रहा है। ओके, तो ये विंडो आ चुका है। मैं अब अपना पोर्टल का आईडी डालता हूँ, इसमें एंटर करता हूँ और उसके बाद पासवर्ड डालता हूँ यहाँ पर। ये मैंने पासवर्ड डाल दिया। ओके, तो ये ऑथेंटिकेट हो रहा है, ये थोड़ा कुछ, कुछ सेकंड ले गए। तो दोस्तों मेरा जो है पावर शेल के थ्रू मैंने पोर्टल कनेक्ट कर लिया है। जब भी आपका कनेक्ट होगा तो आपको इस तरह का मैसेज यहाँ पर डिस्प्ले होगा, तो इसका मतलब ये है कि आपका कनेक्ट हो चुका है। ओके, तो चलिए अब क्या करते हैं, यहाँ से कमांड कॉपी करते हैं। तो कमांड क्या है, new hyphen A Z role definition hyphen input file और फाइल नेम आपको देना है। तो हमने फाइल नेम क्या रखा था, custom role one dot JSON. तो मैं एक काम करता हूँ, इतना कॉपी कर लेता हूँ या फिर इस पूरे को भी कॉपी कर लेता हूँ और बाद में मॉडिफाई कर लेंगे अपन। पावर शेल में जाऊँगा, राइट क्लिक करके पेस्ट करूँगा और ये डिलीट कर देता हूँ। और मेरा जो फाइल है वो है कहाँ पर, मेरे डेस्कटॉप के अंदर।
तो डेस्कटॉप, ओके, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, सी में जाना पड़ेगा, यूज़र्स में जाऊंगा, लिनोवो में जाऊंगा और डेस्कटॉप में जाता हूँ। ये पाथ मैं कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर डबल कॉलन करके नए पेस्ट कर देता हूँ और बैक स्लैश और मेरा कस्टम करके टाइप करूँगा और उसके बाद टैब प्रेस करूँगा तो ये ऑटो पॉपुलेट हो जाएगा custom role, और टैब प्रेस करता हूँ तो custom role one dot JSON आ गया। ओके, अब मैं इसको करता हूँ एंटर, तो ये एंटर मैंने मार दिया है। अभी ये इसने क्या किया है कि custom role बना दिया है। किस नाम से बनाया है मेरा custom role, demo custom role करके बनाया है। ओके, तो मैं आपको एक बार पोर्टल में दिखा देता हूँ। तो पोर्टल में जाते हैं, चलो यहीं पर देख लेते हैं, सब्सक्रिप्शन में एक्सेस कंट्रोल में दे, देख लेते हैं और यहाँ पर रोल्स में जाते हैं और रोल्स एक बार लोड होने के बाद अपन सर्च करेंगे डेमो कस्टम रोल्स है। ओके, तो ओके परफेक्ट, यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ डेमो और ये देखो मेरा क्या है कि डेमो custom role करके आ गया और यहाँ पर टाइप में भी custom role आ गया है। तो दोस्तों ये है मेरा custom role. आपको अगर आइडेंटिफाई करना है बिल्ट इन और, अ, कस्टम में तो यहाँ टाइप में आप चेक कर सकते हैं कि custom role लिख के आएगा और बिल्ट इन के लिए बिल्ट इन लिख के आएगा। दूसरा दोस्तों इसको आइडेंटिफिकेशन के लिए क्या है, दूसरा एक और ऑप्शन है इसको आइडेंटिफाई करने के लिए कि आपका custom role या डेमो रोल कौन सा है। तो आप नीचे आएंगे, यहाँ पर ये मेरा डेमो custom role है। तो देखो आप जो मेरे custom role है उसमें एक ऑरेंज कलर का बॉक्स आ रहा है, राइट, लेकिन जो मेरा बिल्ट इन रोल है उसमें ब्लू कलर का बॉक्स आ रहा है। तो ये भी एक इसकी पहचान है इसको आइडेंटिफाई करने के लिए। ओके, तो अब ये मेरा custom role बन चुका है। अब मान लो मुझे इस रिसोर्स ग्रुप पे, लेट से एक रिसोर्स ग्रुप पे परमिशन देनी है, तो मैं जाता हूँ डेमो रिसोर्स ग्रुप के ऊपर, एक्सेस कंट्रोल में जाता हूँ, ऐड पे क्लिक करता हूँ, ऐड रोल असाइनमेंट, और उसके बाद यहाँ पर जो है मेरा अब डेमो custom role मुझे दिखाने लगेगा। मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ डेमो, ये देखो डेमो custom role, और आपको मालूम है कि ये डेमो custom role जो है ये क्या करेगा, वर्चुअल मशीन उस सब्सक्रिप्शन में जो भी वर्चुअल मशीन होगा उसको रीड कर सकता है और स्टोरेज accounts को रीड कर सकता है। ये हमने यहाँ पर एक्शन में डिफाइन किया हुआ है। तो ये एक रोल दो एक्शन काम करेगा। ओके, तो ये होता है custom role का। तो मैं यहाँ से यूज़र सेलेक्ट करके उसको सेव कर सकता हूँ। दूसरा तरीका क्या है, PowerShell से ही अपन करेंगे। तो PowerShell से हम जो रोल असाइनमेंट है वो भी हम PowerShell से करेंगे। तो मैं एक कमांड मैंने ये डाली हुई है यहाँ पर, इसको मैं कॉपी करता हूँ और PowerShell के अंदर यहाँ पर पेस्ट करता हूँ और यहाँ पर अपना रोल नेम देता हूँ। तो रोल नेम क्या है हमारा, डेमो custom role. मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी और डबल कॉलन के अंदर पेस्ट, और उसके बाद यहाँ पर साइन इन नेम, तो साइन इन नेम मुझे क्या डालना है, जिस यूज़र को मुझे परमिशन देनी है उसका साइन इन नेम। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, Azure एक्टिव डायरेक्टरी में जाता हूँ और यूज़र्स के अंदर जाऊँगा, मैं यूज़र्स पे जाता हूँ और यूज़र्स पे जाके मैं इसको थोड़ा एक्सपेंड कर लेता हूँ। लेट से मुझे यूज़र वन एट इसको देना है, तो मैं इसको कॉपी करता हूँ और यहाँ पर पेस्ट करता हूँ, ये आ गया। उसके बाद रिसोर्स ग्रुप नेम, अगर आपको रिसोर्स ग्रुप पे देना है तो रिसोर्स ग्रुप नेम डालिए। तो चलिए मैं यहाँ पर जाके एक रिसोर्स ग्रुप को दे देता हूँ, डेमो रिसोर्स ग्रुप पे दे देता हूँ और इसको कॉपी करता हूँ, मैं पावर शेल में जाता हूँ, पेस्ट करता हूँ, ये मेरा एक कमांड बन गई है। ओके, उसके बाद मैं इसको एंटर मारता हूँ तो मेरा पावर शेल से क्या हो रहा है, रोल असाइनमेंट भी हो रहा है। इसका मतलब ये कमांड क्या कर रहा है कि इस रिसोर्स ग्रुप पे ये यूज़र को ये रोल असाइन हो रहा है। तो ये देखो मेरा सक्सेसफुली ये मैसेज आ गया है, इसमें कुछ इश्यू नहीं आया, कुछ एरर नहीं आया। तो अब अपन क्या करते हैं, पोर्टल पे जाते हैं, एक बार रिफ्रेश मार लेते हैं इस रिसोर्स ग्रुप को और रिफ्रेश मारने के बाद अपन इसका एक्सेस कंट्रोल में जाते हैं वापस से और रोल असाइनमेंट में जाते हैं और रोल असाइनमेंट में अपने को यहाँ पर देखने को मिलेगा यूज़र वन। ओके, अभी तक रिफ्रेश, रिफ्रेश नहीं हुआ है तो थोड़ा सा शायद, शायद टाइम ले रहा होगा। ये देखो आ गया, democustomrole है customrole, रोल का नाम, और इस यूज़र को, जो है ये रोल असाइन किया गया इस रिसोर्स ग्रुप के ऊपर। तो दोस्तों ये था customrole के बारे में। और <clears throat> ये जो, एक जो सैंपल जो जेसन स्क्रिप्ट है ये मैं Description लिंक में डाल दूंगा, आप वहाँ से देख सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं। और ये मैं कमांड भी डाल दूंगा। ओके, ये कमांड और ये जेसन फॉर्मेट जो है मैं पेस्ट कर दूंगा Description में, आप वहाँ से इसका कॉपी करके डेमो करके लैब अपना लैब कर सकते हो। तो दोस्तों ये था customrole के बारे में। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये video अच्छा लगा होगा और आपको अच्छे से समझ में आया होगा कि customrole क्या है और क्यों यूज़ करते हैं हम लोग। तो अगर आपको video वाकई अच्छा लगा तो प्लीज़ video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और इस video में इतना ही, मिलते हैं अगले video में। So thanks for watching this video.